नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो उन छात्रों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के छात्र हैं और बीए के हैं और उनका सब्जेक्ट हिस्ट्री यानी कि इतिहास है, क्योंकि आज की इस वीडियो में प्रीवियस मॉडल क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूँ। इस वीडियो में जो भी टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं उनको मैं बताऊंगा और आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं, तो ध्यान से समझेंगे जो भी बीए के छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिस्ट्री है। इसके अलावा अदर वाले जो छात्र हैं, अदर सब्जेक्ट वाले या फिर अदर कोर्स वाले, उनके बारे में हम बात कर लें कि उनके बारे में जल्द ही हम वीडियो लाएंगे और उनके बारे में ही पूरी जानकारी और पूरे क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे जो उनके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हों और इम्पॉर्टेंट भी हों। तो वो ज़रा सा भी टेंशन न लें, उनके लिए हम तैयार हैं। बस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि पर डे जो भी अपडेट आएगी उस पर आपको टाइम टू टाइम मिलेगी। चलिए आते हैं आज के टॉपिक पे। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA first year history model यानी कि प्रीवियस मॉडल पेपर के बारे में। तो ये जो पेपर है ये पिछले साल का है, यानी कि यहाँ पर आप लोग साफ-साफ देख पा रहे होंगे, मुझे इसमें कुछ छिपाने की आवश्यकता नहीं, साफ-साफ यहाँ, यहाँ पर आप लोग देखेंगे लिखा है कि BA part one examination 2019, यानी ये जो पेरा पूरा का पूरा प्रीवियस मॉडल पेपर है ये 2019 का है। तो 2019 में कौन-कौन से पूछे गए थे क्वेश्चन, ध्यान में रखिएगा कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे वो आप ध्यान से समझेंगे। तो ये जो पूरा क्वेश्चन है, जो पूरा मॉडल पेपर है, इसमें से पाँच तीन चार क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट, तीन से चार क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके आने वाले एग्जाम में लिए जाएंगे। घुमा फिरा के क्वेश्चन होंगे लेकिन लिए कंफर्म जाएंगे, ये गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ। तो अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं और एक एक क्वेश्चन समझते हैं तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपके 15 से 20 नंबर कहीं नहीं जाएंगे, क्योंकि आप लोग आगे बढ़े, हम वीडियो में आगे बढ़े और भी जानकारी मिलेंगी। पहले हम बढ़ते हैं। तो आप लोग यहाँ पर साफ-साफ देख लीजिए कौन सा, आ, कौन से छात्रों के लिए और कौन से ईयर का ये मॉडल पेपर है, और यहाँ पर आप लोग देख ही पा रहे होंगे। और ये सारे जो क्वेश्चन हैं वो सब्जेक्टिव बेस पे यानी कि रिटन एग्जाम वाले छात्रों के लिए। बहुत सारी यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे और बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। तो जहां पर भी ऑब्जेक्टिव यानी सब्जेक्टिव यानी कि रिटन एग्जाम होगा उन छात्रों के लिए इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन है और क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर शीट में लिखना होगा, वो वाला मॉडल पेपर है ये। ये पूरा आप लोगों का 50 नंबर का है। यहाँ पर देख लीजिए पूरा का पूरा मॉडल मैंने पेपर रख दिया आपके सामने। इसमें लिखा भी गया है कि 3 घंटे का आप लोगों को समय मिला था, तब मिला था। हालांकि इस बार कुछ चेंजिंग होंगी, फिलहाल अगर रिटन एग्जाम होगा तो कुछ खास चेंजिंग नहीं होंगी, लेकिन कुछ ना कुछ तो होगा ही, ठीक है। और यहाँ पर लिखा अभ्यर्थी प्रश्नों के उत्तर क्रमानुसार लिखें, यदि किसी प्रश्न के कई भाग हैं तो उनके उत्तर एक ही ठीक है, एक ही तारतम्य में लिखे जाएं। तो यानी इसमें जो आप लोगों को क्वेश्चन मिलेंगे वो खंड आ, बा और सा में मिलेंगे, यानी कि लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको मिलेंगे। तो हम पहले बढ़ते हैं टॉप लेवल क्वेश्चन यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की ओर। ये पूरा का पूरा पचास नंबर का है पेपर, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है, पचास नंबर का है। और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसे आप लोग नोट डाउन जरूर करिएगा और स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा और उसका आंसर आप लोग को ध्यान में रख के और अच्छे से पढ़ के जाना होगा। खंड आ लघु उत्तरीय प्रश्न, इसमें लिखा है कि सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, ठीक है, प्रत्येक प्रश्न तीन अंकों का है, यानी कि A B C D E F जितने भी इसमें क्वेश्चन है उसमें तीन तीन नंबर के हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि इंग्लैंड की वैभवपूर्ण क्रांति के कारणों का संक्षिप्त में विवेचना दीजिए। तो इंग्लैंड की जो वैभवपूर्ण क्रांति है, ठीक, उसके कारणों का संक्षिप्त वर्णन करिए, यानी कि इंग्लैंड की जो वैभवपूर्ण क्रांति हुई थी इसमें किस कारणों से हुई थी उसके बारे में, यानी कि डिटेल में आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, यानी कि संक्षिप्त में छोटे में करके उसका आप लोगों को लिखना है, ये ध्यान रखिएगा। पहला क्वेश्चन ये है। इस वीडियो में मैं किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं बताऊंगा, सिर्फ सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा जो कि टॉप लेवल के हैं। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो इसका मैं आंसर भी लेकर आऊँगा और आंसर भी आपको प्रोवाइड करूंगा, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करते हैं तब, अदरवाइज इस क्वेश्चन के सारे आंसर आप लोग खुद ही ढूंढ लीजिएगा इंटरनेट पे, या फिर आप लोगों के पास बुक है तो। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बी नंबर, जय माता मेरी दा मिचड़ी, ठीक है, इसके बारे में ये क्या है, जय माता मेरी, ठीक है, मेरी द मिचड़ी, और इसकी ये क्या है और कहाँ की है, कैसे क्या है, इसके बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। सी नंबर क्वेश्चन है कि प्रो, ठीक है, प्रबोधन, प्रबोधन की विशेषताएं बताइए। तो जो प्रबोधन है उसकी विशेष क्या चीज़ है उसमें, उसको पॉइंट वाइज करके, ठीक है, कम से कम आप लोग पचास से साठ वर्ड में तो ज़रूर से ज़रूर लिखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है डी नंबर, लिखा है कि सप्तवर्षीय युद्ध के कारणों का वर्णन कीजिए। जो सप्तवर्षीय युद्ध है वो था, ठीक है, उसमें क्या क्या कारण थे, किस कारण से हुआ था, उसको आप लोगों को लिखना है। अगला ई नंबर क्वेश्चन है कि बोस्टन टी पार्टी क्या है और इसके बारे में इसका उल्लेख करिए और इसके बारे में थोड़ा डिटेल में लिखिए, यानी कि ज़्यादा डिटेल में नहीं, संक्षिप्त में आप लोगों को लिखना है, कम से कम पचास से सौ वर्ड के बीच में ही लिख देना है। ओके, तो ये सारे जो क्वेश्चन है इन सभी का आंसर आप लोग इंटरनेट पर सर्च करेंगे। तीन तीन नंबर के सारे क्वेश्चन हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छत्तीस अट्ठारह, अट्ठारह नंबर के ये आप लोग क्वेश्चन है। तो इसमें से अगर आप लोग समझ के जाएंगे तो तीन से चार नंबर आप लोग के क्लियर हो जाएंगे, ठीक है।
आने वाले एग्जाम में, क्योंकि इसी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस बार भी। नेक्स्ट है यानी कि खंड नंबर बा, खंड नंबर बा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। इसमें लिखा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो के उत्तर विस्तार से दीजिए, प्रत्येक प्रश्न आठ अंकों का है। यानी कि जो इसमें से क्वेश्चन दिए गए हैं खंड बा में, ठीक है, इनमें जो क्वेश्चन है वो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि दो दो चार, ओके, चार क्वेश्चन हैं जिनमें से इसमें लिखा है कि किन्हीं दो के आंसर देना है, यानी कि उत्तर देना है विस्तार से वो भी, ठीक है। और प्रत्येक क्वेश्चन आठ नंबर का है, यानी कि दो क्वेश्चन का आंसर देना है और एक क्वेश्चन है वो आठ अंक का है। अगर दो इसमें से करेंगे आप लोग सही सही तो आपको सोलह अंक प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जिनका भी आंसर आप लोगों को अच्छे से मालूम है, डिटेल में मालूम है, उन उन्हीं क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर देना है। हो सकता है आपको इसके बारे में डिटेल में मालूम हो, हो सकता है इसके बारे में हो, हो सकता है इसके बारे में हो, तो हो सकता है इसके बारे में, तो इसलिए ऑप्शनल है, इसमें से दो ही के आंसर देना है, चार के नहीं देना है, ठीक है। ये आप सिलेक्ट करना होगा कि किसके आपको आंसर मालूम है। पहला है कि पुनर्जागरण की प्रगति के कारणों का वर्णन कीजिए। तीन नंबर है, यानी कि दो नंबर कहेंगे आप क्वेश्चन, जर्मनी में धर्म सुधार आंदोलन का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है कि तीस वर्षीय युद्ध के कारणों एवं परिणामों का वर्णन कीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रोंडे के गृह युद्ध के कारणों एवं परिणामों का वर्णन कीजिए। यानी कुल मिला के इसमें आप लोगों को विस्तार से लिखना है। उसमें आप लोगों को कम से कम सौ वर्ड में लिखना था, किसमें, जो ऊपर चला गया, ठीक है, लघु उत्तरीय। हालांकि लघु उत्तरीय में ये नहीं कि सॉरी मैंने ऊपर मुझे लगा अति लघु उत्तरीय है, तो यहाँ पर अति लघु उत्तरीय में तो पचास वर्ड तक चल जाता है, और जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन होते हैं उसमें आप लोगों को सौ से उस पार जाना ही होगा, और इसमें आप लोगों को चार से पाँच सौ वर्ड में ही लिखने होंगे इसका आंसर, जो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन है, ठीक है। चार से पाँच सौ वर्ड में आप लोगों को लिखना ही होगा, कम से कम दो से ढाई पेज तो कम से कम आप लोगों को आंसर देना ही होगा प्रत्येक क्वेश्चन का, इसमें से कम से कम दो से ढाई, अदरवाइज से ज़्यादा हो जाए तो अच्छी बात है, तीन चार पेज हो जाए, क्योंकि इसमें बताया गया विस्तार से आप लोगों का आंसर लिखना है, क्योंकि एक क्वेश्चन आठ नंबर का है, ठीक है। तो इस सभी क्वेश्चन का आंसर आप लोग ढूंढ लीजिएगा, नहीं ढूंढ पाएंगे तो आप कमेंट करिएगा, हम उसका भी हल निकालेंगे, चिंता मत करिएगा किसी प्रकार की, ठीक है। अगला है खंड नंबर सात, इसमें भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। इसमें भी बताया जा रहा है कि ये निम्नलिखित में से किन्हीं दो के उत्तर देना है, वो भी विस्तार से। प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो आठ अंकों का है और इसमें आप लोगों को क्वेश्चन मिल जा रहे हैं। लिखा है कि औद्योगिक, ठीक है, औद्योगिक क्रांति के प्रभाव एवं प्रसार का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाणिज्यवाद के उदय के कारणों एवं इसके परिणामों की विवेचना कीजिए। और अगला क्वेश्चन है कि सत्रह सौ नवासी कि फ्रांसीसी क्रांति में दार्शनिकों का, ठीक है, दार्शनिकों का योगदान, ठीक है, क्या था या फिर योगदान के बारे में बताइए। प्रथम, ठीक है, कंसल के रूप में नेपोलियन बोनापार्ट के सुधारों का वर्णन कीजिए। तो ये जो चार क्वेश्चन दिए गए हैं, ये एक, दो, तीन, चार, इनमें आप लोगों को, ठीक है, किन्हीं दो का ही आंसर देना है, ये ध्यान में रखिएगा। कभी-कभी होता है छात्र क्या करते हैं, सभी के आंसर दे देते हैं थोड़ा-थोड़ा करके, तो ये गलती मत करिएगा, सिर्फ दो की ही के आंसर देना, वो भी डिटेल में आपको आठ नंबर पूरे मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर जो कि पिछले सालों में पूछा गया था, यानी कि 2019 में। तो कुछ ना कुछ क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे, भले ही क्वेश्चन का मॉडल चेंज हो, क्वेश्चन थोड़ा घुमा फिरा के हो, लेकिन इन्हीं से संबंधित पूछे जाएंगे। इसी तरह के हम आप लोगों को पांच मॉडल, चार से पांच मॉडल पेपर प्रोवाइड करेंगे। अगर आप वो चार से पांच मॉडल के जो क्वेश्चन हैं वो सारे से अच्छे से समझ लेंगे, पढ़ लेंगे, तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपके सौ नंबर का पूर्णांक होगा, यानी दो पेपर होंगे उसमें, ठीक है, दो पेपर होंगे, फर्स्ट और सेकंड पेपर होता है, तो दो पेपर होंगे, पचास पचास के होते हैं, तो सौ नंबर में आप लोगों के अस्सी नंबर कोई नहीं रोक सकता। हालांकि कई कई यूनिवर्सिटी में सौ का पूर्णांक होता है और दो सब्जेक्ट के दो सौ हो जाते हैं, तो सबके अलग-अलग नियम हैं। आप अपने यूनिवर्सिटी के बारे में जानते ही होंगे अच्छे से, तो आपको समझ में आ गया होगा। ओके, तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर। अगर आप इन सभी क्वेश्चन को नोट डाउन करना चाहते हैं और इसका आंसर पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग नोट डाउन करके क्वेश्चन का आंसर सर्च करके उसके बारे में समझ लीजिएगा। मैं कह फिर से कह रहा हूँ कि पंद्रह से बीस नंबर आपको क्लियर हो जाएंगे इस मॉडल पेपर से। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब आप लोगों को और कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम जल्द से जल्द उसकी भी ए, आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे मॉडल पेपर। तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तभी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram का चैनल का लिंक है, ज्वाइन जरूर होइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।